व्हाट्सएप पर चैट लॉक कैसे लगाएं, कैसे किसी भी चैट को हम लॉक फोल्डर में ऐड कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इसके साथ ही लॉक्ड चैट्स को अनलॉक कैसे करते हैं ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, व्हाट्सएप पर किसी भी चैट या फिर ग्रुप चैट को लॉक करने के लिए इस तरह से लॉन्ग प्रेस करके आपको उन्हें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद टॉप राइट कॉर्नर में थ्री वर्टिकल डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर लॉक चैट्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद बॉटम साइड से एक पॉपअप ओपन होगा, तो इसमें आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके फ़ोन का पिन पैटर्न या पासवर्ड या फिर फिंगरप्रिंट लॉक को अनलॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस आपको इसे अनलॉक करना है। अनलॉक करते ही आपकी सिलेक्टेड चैट्स लॉक हो जाएंगी और इस तरह से एक पॉपअप ओपन हो जाएगा। तो गाइस इसमें आपको ओके ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी व्हाट्सएप चैट लिस्ट पेज में टॉप साइड में लॉक्ड चैट्स का फोल्डर ऐड हो जाएगा और आपकी सिलेक्टेड चैट्स इस लॉक्ड चैट्स फोल्डर के अंदर हाइड हो जाएंगी। अब कोई भी आपका व्हाट्सएप ओपन करके आपकी लॉक की गई चैट्स को ओपन नहीं कर पाएगा। अगर आपको अपनी लॉक्ड चैट्स को देखना है तो इस तरह से लॉक्ड चैट्स ऑप्शन पर क्लिक करके आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद अपने पिन पैटर्न पासवर्ड या फिर फिंगरप्रिंट लॉक को अनलॉक करना है। अनलॉक करते ही आपकी सभी लॉक्ड चैट्स आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ पर किसी भी लॉक्ड चैट पर क्लिक करके आप चैटिंग कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों कोई आपका फ़ोन लेके आपका व्हाट्सएप ओपन करता है तो वो लॉक्ड चैट्स फोल्डर देखकर ये आसानी से समझ सकता है कि आपने अपनी कुछ चैट्स को छुपा रखा है। अगर आप ये नहीं चाहते हैं कि किसी को ये पता चले तो ऐसे में आप लॉक्ड चैट्स फोल्डर को ही हाइड कर सकते हैं, अपनी चैट लिस्ट से रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए लॉक्ड चैट्स ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और फिर अपने लॉक को अनलॉक करना है। इसके बाद लॉक्ड चैट्स फोल्डर ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर चैट लॉक सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद चैट लॉक सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ से आप इजीली लॉक्ड चैट्स फोल्डर को हाइड करने की सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हाइड लॉक्ड चैट्स ऑप्शन को इनेबल करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में बॉटम साइड में क्रिएट सीक्रेट कोड ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही सीक्रेट कोड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग अपना कोई सीक्रेट कोड क्रिएट कर लेना है और फिर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से आपको सेम कोड एंटर करना है। सेम कोड एंटर करके आपको उसे वेरीफाई करना है और फिर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपका सीक्रेट कोड क्रिएट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की चैट लिस्ट पेज से लॉक्ड चैट्स का ऑप्शन हाइड हो जाएगा। यहाँ पर आप अपनी फिंगर्स को टच करके नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो भी लॉक्ड चैट्स ऑप्शन यहाँ पर नहीं आएगा। तो इस तरह से गाइस किसी भी चैट को आप हाइड कर सकते हैं और लॉक्ड चैट्स फोल्डर जिसके अंदर आपकी सभी लॉक की गई चैट्स होंगी उस फोल्डर को भी आप चैट लिस्ट पेज से हाइड कर सकते हैं। अब आपकी लॉक्ड चैट्स को कोई भी नहीं देख पाएगा, साथ ही किसी को ये भी पता नहीं चलेगा कि आपने किसी भी चैट को लॉक किया है। अगर आपको अपनी लॉक्ड चैट्स को देखनी है तो इसके लिए टॉप साइड में आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर सर्च बॉक्स में आपको अपना सीक्रेट कोड टाइप करना है। सीक्रेट कोड एंटर करते ही यहाँ पर आपको लॉक्ड चैट्स का फोल्डर शो हो जाएगा। इस पर क्लिक करके आप अपनी सभी लॉक्ड चैट्स को देख सकते हैं, किसी भी चैट को ओपन करके चैटिंग कर सकते हैं।
अब अगर मान लीजिए दोस्तों आपको किसी लॉक्ड चैट को वापस अनलॉक करना हो, उसे अपनी चैट लिस्ट पेज में ऐड करना हो तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। इसके लिए उस लॉक चैट पर क्लिक करके आपको उसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर अनलॉक चैट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद अपने लॉक को अनलॉक करना है, जिसके बाद सिलेक्टेड चैट यहाँ से रिमूव हो जाएगी, यानी कि अनलॉक हो जाएगी और आपके चैट लिस्ट पेज में वापस ऐड हो जाएगी। तो इस तरह से गाइस किसी भी लॉक चैट को आप वापस अनहाइड भी कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लॉक्ड चैट्स फोल्डर को वापस अनहाइड भी कर सकते हैं, वापस अपनी चैट लिस्ट पेज में ला सकते हैं। इसके लिए सर्च आइकन पर क्लिक करके आपको अपना सीक्रेट कोड एंटर करना है। इसके बाद लॉक चैट्स फोल्डर पर क्लिक करना है। लॉक चैट्स फोल्डर ओपन करने के बाद टॉप राइट कॉर्नर में आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर चैट लॉक सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद चैट लॉक सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। यहाँ से आप कभी भी लॉक्ड चैट्स फोल्डर को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। अगर आपको लॉक चैट्स फोल्डर को वापस अनहाइड करना है तो इसके लिए यहाँ पर आपको हाइड लॉक चैट्स ऑप्शन को वापस डिसेबल कर देना है। इसके बाद लॉक चैट्स फोल्डर वापस आपकी चैट लिस्ट के टॉप साइड में ऐड हो जाएगा और अब आप यहीं से लॉक्ड चैट्स फोल्डर को ओपन कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए दोस्तों आपने लॉक्ड चैट्स फोल्डर को हाइड किया हुआ है और आप अपना सीक्रेट कोड भूल जाते हैं तो ऐसे में आप लॉक्ड चैट्स फोल्डर को ओपन नहीं कर पाएंगे। अगर आप सर्च बॉक्स में गलत सीक्रेट कोड एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपको लॉक्ड चैट्स फोल्डर शो नहीं होगा। इसलिए जब भी आप लॉक्ड चैट फोल्डर को हाइड करने के लिए सीक्रेट कोड क्रिएट करें तो उसे कहीं पर नोट डाउन करके रख लीजिए और सीक्रेट कोड को अच्छे से याद रखें। हालांकि इस कंडीशन में भी आप अपनी लॉक्ड चैट्स को अनलॉक कर सकते हैं, लेकिन अनलॉक करते ही आपकी सभी लॉक्ड चैट्स क्लियर हो जाएंगी, आपकी सभी चैट्स डिलीट हो जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप अपना सीक्रेट कोड भूल गए हैं और अपनी सभी लॉक्ड चैट्स को वापस अनलॉक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको व्हाट्सएप की सेटिंग्स को ओपन करना है। इसके बाद प्राइवेसी सेटिंग्स को ओपन करना है और फिर प्राइवेसी सेटिंग्स में थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और चैट लॉक ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपको unlock and clear lock chats option पर क्लिक करना है। इसके बाद पॉपअप में अनलॉक एंड क्लियर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद अपने लॉक को अनलॉक करना है, जिसके बाद आपकी सभी लॉक्ड चैट्स वापस अनहाइड हो जाएंगी। इसके बाद लॉक्ड चैट्स फोल्डर रिमूव हो जाएगा और आपकी सभी लॉक्ड चैट्स यहाँ पर चैट लिस्ट पेज में आपको दिखाई देंगी, लेकिन अनलॉक करने के बाद इन चैट्स के सभी मैसेजेस डिलीट हो जाएंगे, आपको वापस नहीं मिलेंगे। इसलिए दोस्तों आपको सीक्रेट कोड अच्छे से ध्यान में रखना है या फिर कहीं पर नोट डाउन करके रख लेना है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।